नमस्कार, मैं हास्य कवि Shambhu Shikhar एक बार फिर आप लोगों में बरसाती मेंढक की तरह उछलने आ गया हूं। इसलिए क्योंकि बरसात चारों तरफ हो रही है, पूरे हिंदुस्तान में बारिश मानसून ने अपनी पकड़ लगभग लगभग बना ली है। सावन बस दो चार दिन में ही शुरू होने वाला है और हम सब के भीतर तरह तरह के रंग, तरह तरह के ढंग और उमंग उछाले मार रहे हैं। लेकिन दिल्ली की सड़कों का क्या हाल है ये भी तो जानना जरूरी है कि भूली हुई बिसरी हुई कहानी हो गई, भूली हुई बिसरी हुई कहानी हो गई, पहचान पुरानी थी खानदानी हो गई। दिल्ली की सड़क कह रही है केजरीवाल से, सैया ने देखा ऐसे पानी पानी हो गई, सैया ने देखा ऐसे। तो दिल्ली न, नरक पालिका, नरक निगम, मतलब नरक न, नगर निगम जो है वो उसकी स्थिति बिल्कुल आप जानते हैं कैसी हो गई है कि सैया ने देखा। लेकिन सावन में जो सबसे बड़ी बात होती है, हमें अपने प्रेमी प्रेमिका जो भी सब सबसे मिलने जुलने का बड़ा मन करता है। एक श्रृंगार की चार लाइनें कि दो धड़कनों के बीच में एक मन का महीना, दो धड़कनों के बीच में एक मन का महीना, बाहों के दरमियान हो यौवन का महीना, बूंदे पड़े बदन पे तेरे भीग जाए हम, कुछ इस तरह से अब के हो सावन का महीना, कुछ इस तरह से अब के हो। मतलब यह है कि लड़का नहा ले तो लड़की को नहाने की जरूरत ही ना पड़े कि बूंदे पड़े बदन पे तेरे भीग जाए हम, कुछ इस तरह से अब के हो सावन का महीना। लेकिन इस सावन के महीने में जो इतनी बारिश आती है, इसमें सबसे ज्यादा अगर कोई हम लोगों के साथ अत्याचार करता है, मतलब हम लड़कों के साथ, पुरुषों के साथ जो अत्याचार करता है, वो अखबार के रिपोर्टर, मीडिया वाले सबसे ज्यादा अत्याचार करते हैं कि लगता है मीडिया का यही काम रह गया, बारिश में फिर से चोट पुरुष वर्ग सह गया, लड़की पे चार बूंद पड़ी और खबर छपी, उसकी खबर नहीं मिली जो लड़का बह गया, उसकी खबर कहां कहां बहे बेचारा, उसकी खबर नहीं मिली जो लड़का बह गया। लेकिन बारिश में जो सबसे ज्यादा एक चीज और होती है, वो होती है कि मूड बनाने का, मौसम बनाने का, कि सोचा था यही सोच पे विराम लग गया, सोचा ही था कि सोच पे विराम लग गया, मौसम न बना मूड सब का काम लग गया। बरसात में निकले थे दोस्त जाम लगाने, घर से चले तो हाईवे पे जाम लग गया, घर पे चले तो हाईवे पे जाम लग गया। तो दोस्तों हाईवे पे जाम और बारिश में मीडिया लड़कों को करती बदनाम, और साथ में दिल्ली की, की सड़कों पे बेइंतजाम, और मन में अपने प्रेमिका के साथ बैठकर पकोड़े खाने वाली शाम, ये तो आप पत्नी के साथ भी कर सकते हैं। लेकिन बहुत अच्छा लगा अगर आपको आज का ये एपिसोड तो शेयर करना ना भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. इसी तरह से बने रहिए। कल हम शूट करेंगे टमाटर पर। एक गोरी तेरी चुनरी वाला लाल रे। धन्यवाद, टमाटर से याद आया था।